जय माता दी। दोस्तों, मैं आपका इंजीनियर शर्मा एक बार फिर आपके लिए अपनी नई वीडियो लेकर आया हूँ। मेरी इस नई वीडियो का शीर्षक है मकर संक्रांति और दान पुण्य। तो चलिए आपको मैं डिटेल में बताता हूँ। मकर संक्रांति हर साल आती है और इस दिन दान का बड़ा ही महत्व है। लेकिन क्या आप जानते हैं इस दान देने से क्या-क्या हो सकता है और आप क्या-क्या प्राप्त कर सकते हैं? इस दिन कुछ विशेष उपाय करके आप अपने जीवन की सारी समस्याओं को दूर कर सकते हैं और अपनी आर्थिक रूप से सभी समस्याओं का भी निपटारा कर सकते हैं। इस बार यानी 2018 में आने वाली मकर संक्रांति परिजात योग में पड़ रही है और इसके बाद इस दिन त्रयोदशी जैसा महायोग भी बन रहा है। तो चलिए मैं आपको बताता हूँ उन उपायों के बारे में जिन्हें करने से हम सभी के लिए मकर संक्रांति काफ़ी शुभ फल लेकर आएगी और भगवान हमारी सारी परेशानियों को दूर करके जीवन में सुख, शांति और समृद्धि प्रदान करेंगे। मकर संक्रांति के दिन का तिलदान, वस्त्रदान, चारा दान, अन्नदान, लक्ष्मी दान, कपड़े दान, चप्पल दान और भी कई दानों का बहुत ही महत्व है। जो कोई अपने इष्ट को याद करते हुए इस दिन तिल के लड्डू और दाल की खिचड़ी दान करता है, उसकी सारी समस्याएं दूर हो जाती हैं। मकर संक्रांति पर किए हुए दान का फल कभी भी नष्ट नहीं होता, यही सत्य है। अगर निस्वार्थ दान किया जाए तो बाकी सब कुछ प्राप्त हो जाता है जिसकी इंसान ने कल्पना भी नहीं की होती। मकर संक्रांति के दिन गंगा स्नान करने से सात अश्वमेध यज्ञ के बराबर लाभ प्राप्त होता है, ये हमने सुना है। मकर संक्रांति के दिन आप जो भी जप करते हैं उसका लाभ आपको अवश्य ही अपने जीवन में मिलता है। जप के साथ हवन हो जाए तो और भी बहुत अच्छा है। मकर संक्रांति के दिन स्वयं के परिजनों सहित पूर्वजों व पुरखों के नाम से गायें, नंदी को चारा, कुत्तों कौओं को रोटी, कबूतरों को दाना, गणेश जी के मंदिर में तिल के लड्डू, लक्ष्मी मंदिर में शहद, शिव मंदिर में चावल चना दाल का लड्डू तथा विष्णु व कृष्ण मंदिर में माखन का दान करने से बहुत ही लाभ प्राप्त होगा।
अगर आप ये सब दान करते हैं तो आपको पूरे साल पैसों की कमी नहीं होगी। ये आपकी आस्था और विश्वास पर भी निर्भर है। और ये सब करने से पहले आप अपने इष्ट देव और माता पिता का स्मरण जरूर करें ताकि आपका दान व्यर्थ न जाए और इसका फल आपको जरूर प्राप्त हो। मकर संक्रांति के दिन सूर्य देव की स्तुति करने का भी बड़ा महत्व है। इस दिन सूर्य को अर्घ देकर उनकी स्तुति करने से इंसान को हर खुशी प्राप्त होती है। इस दिन शनि महाराज की भक्ति करने का भी बहुत महत्व है। इस दिन तिल का दान करने से और सरसों के तेल का दान करने से शनि से जुड़ी हर पीड़ा से मुक्ति मिलती है। खैर, ये सब जानकारी आपको कहीं और से भी मिल जाएगी, लेकिन दान देना बहुत ही अच्छी बात है, लेकिन उसका महिमा मंडन करना और प्रचार करना बहुत गलत है। इससे दान का पुण्य नष्ट होता है या उसके नष्ट होने की आशंका भी बनी रहती है। हम सब आपसे यही कहेंगे कि मैंने ऊपर जो बताया है उस पर ध्यान दें या ना ध्यान दें, पर मकर संक्रांति के दिन दान देने का बहुत ही विशेष महत्व है। इसलिए जो भी दें या दान करें, अपनी श्रद्धा और सामर्थ्य अनुसार ही करें और कोई जोर ज़बरदस्ती नहीं, और बाकी का भगवान पे छोड़ दें, वो आपका भला ही करेंगे। आपको मेरी पोस्ट कैसी लगी ये आप मेरे को मेरे कमेंट्स में बता सकते हैं और नई नई वीडियो पाने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद। जय माता दी।